Hello friends, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Shahnaz Dilkhush recipes. Friends, आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ, chana boti pulao। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी आप सबको पसंद आने वाली है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने चना बोटी कीमा लिया हुआ है, थोड़े बड़े साइज़ में। इसे अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। और पाव किलो मैंने काबुली चना भी लिया हुआ है। इसे रात को मैंने भिगा दिया था। ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। हमने कुकर में चना और कीमा दोनों को हमने साथ में एक साथ उबाल लिया था, थोड़ा नमक ऐड करके, और उसकी यखनी भी अच्छे से बना लिए। तो देखिए चना हमारा अच्छे से गल चुका है। तो अब हम इसे पुलाव के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो फ्रेंड्स यखनी बना लीजिएगा, थोड़ा पानी ज़्यादा ऐड करके। मैंने थोड़ी इसमें हड्डी भी डलवा ली थी, क्योंकि हड्डी का भी टेस्ट यखनी में बहुत ही अच्छा आता है। तो खीमा और चना हमारा अच्छे से गल चुका है। तो हम अभी मसाला बनाएंगे। तो मसाले के मैंने दो प्याज ली थी, उसको मैंने अच्छे से बिरिस्ता बना लिया था। और उसके साथ ही हमने हरा मसाला निकाला हुआ है। तो अदरक लिया हुआ है मैंने एक से दो इंच के करीब, और छः से सात कलियाँ लहसुन की है, चार से पाँच हरी मिर्चें है, और थोड़ा सा गरम मसाला है, थोड़ा थोड़ा हमने ऐड किया है इसके अंदर। दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और जावित्री का फूल है, जायफल का टुकड़ा है। ऐसा करके हमने पूरा मसाला लिया हुआ है थोड़ा थोड़ा। और हम इसके साथ में पीसेंगे प्याज के साथ में इसको। तो प्याज ऐड करके मैं सारा मसाला पीस कर रेडी कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा कि आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स अगर रेसिपीज़ के बारे में अगर कोई सुझाव है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बता सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए खड़ा गरम मसाला मैंने लिया हुआ है, एक तेज़पत्ता, एक काली इलायची, एक हरी इलायची, जावित्री का फूल है, दो लौंग है और एक चम्मच मैंने शाह ज़ीरा लिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने एक पॉट रख दिया था और उसमें मैंने तेल भी ऐड कर दिया है और सारे खड़े गरम मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। और इसे हल्के से हमें क्रैकर्स करना है। एक आलू भी मैंने कट कर लिया हुआ था चार टुकड़ों में, उसे भी तेल के साथ ही मैं फ्राई कर रही हूँ। तेल के साथ फ्राई करने से आलू में भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और सारा पिसा हुआ गरम मसाला जो भी हमारा मसाला था वो हमने इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से धीमे आंच पर हमें भून लेना है।
तो जैसे जैसे हम भुनेंगे धीमे आंच पर, उसमें से सौंधी खुशबू निकलने लग जाएगी फ्रेंड्स। और मसाला बहुत ही अच्छा, बहुत ही खुशबूदार बनता है। फ्रेंड्स, ये chana botipulao बहुत ही टेस्टी बनता है। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आने वाला है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर दो से तीन चम्मच हमें दही भी ऐड करना है और दही को भी अच्छे से हमें भून लेना है। हम यहाँ पर टमाटर का इस्तेमाल नहीं कर रहे, इसलिए हमने यहाँ पर दही ऐड कर दिया है और दही को भी हमें अच्छे से भून लेना है। अब फ्रेंड, इसके अंदर हमें धनिया ऐड करना है हमें इसमें, और धनिया को भी हमें मसालों के साथ में भून लेना है। और धनिया को जैसे जैसे भुनेंगे ना फ्रेंड्स, धनिया बहुत ही अच्छी खुशबू छोड़ने लगता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाती है पुलाव में। तो धीमे आंच पर धनिया को अच्छे से भुनिएगा मसालों के साथ में। अब फ्रेंड्स, हमें इसमें थोड़े पाउडर मसाले ऐड करने हैं। तो एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया हुआ है, आधा चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर लिया हुआ है और नमक मैंने स्वाद के अनुसार लिया हुआ है। और हम इसे अच्छे से भून लेंगे धीमे आंच पर मसालों को। तो फ्रेंड्स, मसाले जलने नहीं चाहिए, इस बात का आप ज़रूर ख्याल कीजिएगा। पानी भी हमें ज़रूरत के मुताबिक इसमें ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दिया है, क्योंकि हमारे आधा किलो चावल है इसके लिए। और उसके बाद पानी को भी अच्छे से उबाल आने के लिए हमें इसे थोड़ा ढककर रखना है। जैसे ही पानी में उबाल आता है ना फ्रेंड्स, हमें इसमें चावल ऐड करने हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो चावल है ये बासमती टुकड़ा राइस है। आप फ्रेंड्स अगर अक्खा चावल चाहिए तो आप अक्खा चावल भी ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा पुलाव बनता है ये। तो फ्रेंड्स, एक बार तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारे पानी में भी अच्छे से उबाल आ चुका है। हमने जो यखनी बनाई हुई थी उसे हमें इसमें ऐड करना है और चना और चना बोटी हमें इसमें ऐड करना है। फ्रेंड्स, यखनी में बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, बहुत ही फ्लेवरफुल होती है यखनी। तो यहाँ पर देखिए सारा चना और चना बोटी हमने इसमें ऐड कर दिया है और एक से दो बार हमें चावलों को नीचे से ऊपर करना है और फिर इसे पकने के लिए छोड़ना है। तो यहाँ पर देखिए पुलाव में से पानी आधे से ज़्यादा कम हो चुका है। तो अब हम इसे दम पे लगाएंगे धीमे आंच पर छः से सात मिनटों के लिए। तो इसके ऊपर हमें बिरिस्ता लगाना है। बिरिस्ता डालने से पुलाव में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने इसमें बिरिस्ता भी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा इस पर धनिया ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास पुदीना है तो आप पुदीना भी इस पर डाल सकते हैं। उसके बाद हमें छः से सात मिनटों के लिए दम पे लगा देना है। तो उसके बाद देखिए हमारा पुलाव एकदम रेडी हो गया है और ये बहुत ही खिला खिला बना है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी बना है। अब हमें इसे प्लेटिंग करना है फ्रेंड्स।
तो मैं आपको बताती हूँ कि ये किस तरह से दिखता है। तो देखिए इसका लुक देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और कितना डिलीशियस दिख रहा है ना। तो आप फ्रेंड्स इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके साथ में रायता कचूमर के साथ इसे इंजॉय कीजिएगा। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।